अगर आपके घर के ऑफिस के इलेक्टिकल बोर्ट से वो गंदे हो गए है या उसमें डश्ट जम गई है तो मैं आपको एक ट्रिक बता रही हूँ कि आप उसे कैसे सेफली क्लीन कर सकते हैं अगर आप उसे पानी से या किसी भी अश्प्रेस से क्लίν करते हैं तो उसमें करेंट आ सकती है और आपको करेंट लग सकती है तो बिना करेंट लगे हुए आप उसे कैसे सेफली क्लीन कर रहे हैं इसके लिए आप हमारा वीडियो को लास तक देखते रहिए तो फ्रेंड्स चल यह चलते हैं गंदे इलेक्ट्रिकल बोर्ट की तरफ फ्रेंड्स देखिए इलेक्ट्रिक बोर्ट बिल्कुल ही गंदा है इसे आप सबसे पहले एक सुखे कपड़े से क्लीन कर ले तो आपको इस तरह से क्लीन कर लेना है तो इसे मैंने क्लीन कर लिया है ताकि इस में जितने भी डस्ट पार्टिकल है वो अच्छे से हट जाए Friends, सुखे कपरे से क्लीन करने के बाद आपको तूथपेस्ट लेना है आप कोई भी वाइट तूथपेस्ट ले ले आपको जेली पेस्ट नहीं लेना है देखिए मैं वाइट तूथपेस्ट को यूज कर रही हूँ अब आपको इस पे लगा देना है आपको इस तरह से लगाना है आप safety के लिए main switch को भी off कर सकते हैं अगर main switch का आपने off नहीं किया है तो भी कोई problem नहीं है friends आपको इस तरह से पूरे board पे इसे लगा लेना है आप इस तरह से इस पर लगा दे देखिए मैंने इसे लगा दिया है लगाने के बाद आप इसे 15 से 20 मिनिट तक के लिए छोड़ दे फ्रेंड्स 20 मिनिट बाद आपको एक तुथ ब्रेस लेना है देखे मैंने लिया है तुथ ब्रेस का जो ब्रीशास होता है वाला आपको उसको थोड़ा सा हलके पानी से भिंगा लेना है और याद रखी इसकी हैंडल को ना भिंगाए और भिंगाने के बाद आपको इस तरह से रगर देना है देखे मैं इसे ऐसे कर रही हूँ तो आपको इस तरह से इसे क्लीन करना है आप स्विचेज को भी क्लीन कर लें बठ आप याद रखी कि क्लीन करते समय ए सब को फिंगर से टेस्ट नहीं करना है तूठ ब्ुट ब्रस से साफ करने के बाद आप एक शूखे abon साफ कपड़े ले ले और इस तरह से इसे क्लीन कर ले देखिए हो रही है न ने क्लीन तो यह हैं हमारा final test जो switches white color में थे white दिख रहा है और जो yellow color में थे yellow देख रहा है तो friends इस तरह से हम safely electrical board को clean कर सकते हैं देखिए clean हो चुकी है तो friends आज आपने देखा और सिखा कि कितना ही गंदा electrical boards क्यों न हो उसे हम आसानी से clean कर सकते हैं और safely clean कर सकते हैं तो friends थाने मज़ेदा tricks तो यह trick अपने friends को भी बताईए और ज्यादा से ज्यादा share कीजिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो आप इसे like जरूर कीजिए अगर आपने अभी तक हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe भी कर लिजिए और bell icon को दवा देजिए ताकि हमारी वीडियो की notification आपको मिलती रहे अगर आपके मन में इस वीडियो से related कोई भी doubt है तो आप मुझे comment box में comment कर सकते हैं So friends फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ तब तक के लिए Bye Bye